नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। बहुत स्वागत है आपका GoodMorningIndia की खबरों में। नव दुर्गा का नवा स्वरूप मां सिद्धिदात्री का है। इनकी पूजा उपासना करने से समस्त प्रकार की मनोकामनाएं पूरी होती हैं और व्यक्ति को जीवन में हर क्षेत्र में सफलता मिलती है। नवमी के दिन अगर केवल इन्हीं की पूजा कर ली जाए तो व्यक्ति को संपूर्ण देवियों की पूजा का फल मिल जाता है और आज ramnavmi का त्योहार मनाया जा रहा है। नवमी के दिन इन्हीं की कृपा और शक्ति लेकर भगवान राम का जन्म हुआ था। इस बार माता सिद्धिदात्री और भगवान राम की पूजा 21 अप्रैल यानी कि आज की जा रही है। भगवान राम का शक्ति कनेक्शन क्या है ये हम आपको बता रहे हैं। भगवान राम का देवी और शक्ति से गहरा संबंध है। वासंतिक नवरात्रि में श्री राम देवी की शक्ति लेकर प्रकट होते हैं और शारदीय नवरात्रि में शक्ति का प्रयोग करते हैं। एक तरफ नवमी तिथि को जन्म लेते हैं और दूसरी तरफ नवमी तिथि को शक्ति की पूजा करते हैं। दरअसल श्री राम की शक्तियां देवी की शक्तियां की हैं। कैसे राम की पूजा उपासना की जाए ये भी हम आपको बता रहे हैं। वासंतिक नवरात्रि के दौरान नौवें दिन भगवान राम का जन्म हुआ था, इसलिए इसे ramnavmi भी कहते हैं। मध्य दोपहर में कर्क लग्न तथा पुनर्वसु नक्षत्र में भगवान राम का जन्म हुआ था। दोपहर 12 से 1 के बीच भगवान राम की पूजा अर्चना करनी चाहिए। श्री रामचरितमानस का पाठ करें या श्री राम के मंत्रों का जाप करें। जिन महिलाओं को संतान उत्पत्ति में बाधा आ रही है उन्हें भगवान राम के बाल रूप की आराधना जरूर करनी चाहिए। आगे बढ़ते रुख करेंगे कुछ और खबरों का। देश में कोरोना संकट के बीच ऑक्सीजन की भारी किल्लत देखने के लिए मिल रही है, लेकिन ऐसा लगता है कि पिछले साल मार्च में शुरू हुआ कोरोना संकट के बाद भी देश में इसका स्टॉक बनाए रखने के लिए कोई खास कोशिश नहीं की गई। पिछले साल अप्रैल से इस साल जनवरी के बीच ऑक्सीजन का निर्यात दोगुना बढ़ा है। अप्रैल से जनवरी 2021 के बीच भारत से ऑक्सीजन का निर्यात दोगुना होकर 9,301 टन तक पहुंच गया। इसके करीब 8.9 करोड़ रुपए की कमाई हुई है। वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय के आंकड़ों से यही जानकारी सामने आई है। कोरोना संकट के बीच निर्यात क्या कैसे हुआ? ये निर्यात इस बात के बावजूद हुआ कि भारत coronavirus से प्रभावित दुनिया के शीर्ष तीन देशों में से था। यहाँ खुद ऑक्सीजन की भारी जरूरत थी। गौरतलब है कि इससे पहले पूरे वित्त वर्ष 2019 से 20 के दौरान भारत ने करीब 4,514 करोड़ रुपए के ऑक्सीजन का ही निर्यात किया था। मेडिकल ऑक्सीजन coronavirus के संक्रमण से जूझ रहे गंभीर मरीजों के इलाज के लिए काफी महत्वपूर्ण संसाधन होता है। कोरोना की नई लहर में देश के ज्यादातर राज्यों में ऑक्सीजन की भारी किल्लत देखी जा रही है। इसे दूर करने के लिए अब केंद्र सरकार ने उत्पादन बढ़ाने पर जोर दिया तो सरकारी से लेकर निजी कंपनियां सक्रिय हो गई हैं। उद्योगों को ऑक्सीजन देने पर रोक। सरकार ने अस्पतालों में ऑक्सीजन सप्लाई बढ़ाने के लिए उद्योग को ऑक्सीजन देने पर रोक लगा दी है। केंद्र सरकार की तरफ से रविवार शाम को जारी आदेश के मुताबिक अब केवल 9 जरूरी इंडस्ट्रीज को ही ऑक्सीजन सप्लाई जारी रहेगी। कोविड नाइन्टीन के इलाज में ऑक्सीजन की किल्लत को दूर करने के लिए अब निजी और सरकारी कंपनियों ने पॉजिटिव पहल की है। रिलायंस, टाटा स्टील, सेल जिंदल स्टील ने कोविड के इलाज के लिए ऑक्सीजन की सप्लाई शुरू कर दी है। वहीं सरकारी समिति आईएफएफसीओ ऑक्सीजन के प्लांट लगा रही है, जहां से अस्पतालों को मुफ्त ऑक्सीजन की सप्लाई होगी। दिल्ली में लॉकडाउन के बीच दिल्ली मेट्रो रेल निगम ने मेट्रो ट्रेन के परिचालन को लेकर बड़ा फैसला लिया है। अब पीक आवर में ट्रेनों के बीच का समय कम कर दिया गया है। डीएमआरसी ने बताया कि अब पीक आवर में मेट्रो ट्रेनें ज्यादा फेरा लगाएंगी। डीएमआरसी के मुताबिक अब हर 30 मिनट के बजाय 15 मिनट पर मेट्रो ट्रेन चलेगी। डीएमआरसी ने मेट्रो में यात्रियों की भीड़, स्टेशन पर ज्यादा देर तक वेटिंग समेत कई असुविधाओं को ध्यान में रखते हुए ये पहल की है। डीएमआरसी के इस कदम से अब यात्रियों को अपने गंतव्य तक पहुंचने में काफी वक्त लगेगा। डीएमआरसी की ओर से जारी बयान में कहा गया है कि पीक आवर्स के दौरान सुबह के समय सात बजे से लेकर ग्यारह बजे तक और शाम के समय चार बजे से आठ बजे तक मेट्रो पंद्रह मिनट के अंतराल पर उपलब्ध रहेगी। बता दें कि दिल्ली में छह दिनों के लिए लॉकडाउन के ऐलान के बाद मेट्रो ने बयान जारी कर कहा था कि पीक आवर्स में सुबह और शाम मेट्रो चलाई जाएगी। डीएमआरसी ने कहा था कि सुबह आठ बजे से सुबह दस बजे तक और शाम में पांच बजे से शाम सात बजे तक व्यस्त समय में पूरे नेटवर्क पर तीस मिनट के अंतराल पर मेट्रो ट्रेन की सेवाएं उपलब्ध होगी, लेकिन अब यह समय घटाकर पंद्रह मिनट कर दिया गया है, यानी कि यात्रियों को राहत मिलने वाली है। फिलहाल के लिए इतना ही। आप बने रहिए News World India के साथ।